Hello friends, ALKA SARDA channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ आपके समक्ष, वो है बथुआ पूरी। बथुआ जो होता है वो सेहत से भरपूर होता है।
बथुआ दांतों का दर्द को दूर करता है, पेट के कीड़े ख़त्म करता है, कब्ज़ को भी दूर करता है और दोस्तों यदि यदि कोई यूरिनरी इन्फेक्शन होता है उसमें भी फ़ायदा पहुंचाता है।
बथुआ पूरी बनाने की विधि बेहद ही आसान तरीके से मैंने आपको बताई है। आप इसे ज़रूर बनाइएगा और आप इसे टेस्ट कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। तो आइए हम अपनी बथुआ पूरी बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने करीब 400 ग्राम के करीब या 500 के करीब मैंने बथुआ लिया है और इसे अच्छे से पानी में धो लिया है। और अब
अब इसमें मैंने चार से पाँच कली लहसुन की कूट के डाल दी है और एक हरी मिर्च खड़ी डाली है और थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मैं इसको एक दो सीटी दूँगी। अब यहाँ पे हमने कुकर का ढक्कन लगा लिया है और तेज़ गैस पे हमें इसको खाली एक दो सीटी देनी है। और जब ये बिल्कुल सीटी हो जाएगी तब हम इसको थोड़ा को ठंडा कर लेंगे और इस समय हमारी गैस की फ्लेम बिल्कुल फुल रहेगी। तो देखिए यहाँ पे मेरी दो सीटियाँ हो चुकी हैं। अब मैं गैस को ऑफ़ कर देती हूँ। हम इसको नीचे उतार के रख लेते हैं और यह थोड़ा ठंडा हो गया तो अब मैं इसको खोल लेती हूँ। ये देखिए अब हम इस क्या करेंगे कि इसको, क्योंकि ये थोड़ा गर्म है, थोड़ा सा हम इसको थोड़ा मैश करेंगे। चाहे तो आप इसको मिक्सी ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं मैंने यहाँ पे जब ये आटा लिया, 400 ग्राम मैंने आटा लिया और ये गरम ही गरम थोड़ा कुनकुना जो है है पेस्ट, इसको मैं आटे में मारूँगी। और इसमें जो दोस्तों मैंने पानी डाला है वो पानी के साथ ही हम इसको मारेंगे। इसका पानी है बहुत ही पौष्टिक होता है, तो हमको बिल्कुल भी इसको नहीं फेंकना है। अब यहाँ पे देखिए मैं इसमें कुछ अपने इंग्रेडिएंट्स मिलाऊँगी, जैसे कि यहाँ पे मैंने सेंधा नमक मिलाया है एक चम्मच, या स्वाद के अनुसार आप इसमें डालिए। अब मैं यहाँ पे एक चम्मच हल्दी डाल रही हूँ और अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी बनाना है तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने लाल मिर्च, देगी मिर्च डाली है कलर के लिए। और ये एक चम्मच यहाँ पे दोस्तों मैंने जीरा डाला है। ये सब हमें इसमें खड़ा ही डालना है। और अब हम इसको थोड़ा, चूँकि गर्म है, इसी में हम थोड़ा-थोड़ा हाथों को लेते हुए इसको मार लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाल रही हूँ मोयन के लिए, क्योंकि हम पूरी बना रहे हैं, इसलिए अगर आप पराठे बनाएं तो आप यहाँ पे अवॉइड कर सकते हैं तेल को। तो यहाँ पे मैंने सरसों का तेल थोड़ा सा डाला है, एक टेबल स्पून के करीब।
और यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे मैं थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ, वन फोर चम्मच के करीब मैं यहाँ पे इसमें हींग डालूँगी। और क्योंकि हींग जो होती है वो एसिडिटी है कब्ज़ के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। अब हम इन सबको अच्छे से थोड़ा थोड़ा पानी डाल के पूरी का आटा जैसा बाँध लेंगे। मसल मसल के दोस्तों जितना हम इसको मसलेंगे उतनी ही अच्छी हमारी खस्ता पूरी बनेगी। तो यहाँ पे हम इसको मसले, मसल के अच्छे से एक डो बना लेंगे। दोस्तों एकदम से पानी मत डालिएगा, नहीं तो ये बिल्कुल लिक्विड हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी हमारा बथुए में पानी रहता है और हम पानी और ज़्यादा डालेंगे तो क्या होगा कि ये हमारा आटा थोड़ा रोटी के जैसा बनेगा, लेकिन हमें यहाँ पे आटे को पूरी के जैसे थोड़ा सख्त मारना है। और इसको मारने के बाद हम इसको पाँच से दस मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि ये फूल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मेरा आटा जो है ऑलमोस्ट मर चुका है। अब मैं थोड़ा सा इसमें ऑयलिंग कर रही हूँ और अब ये मरने के बाद में मैं इसको रख देती हूँ साइड में। ये बिल्कुल मर चुका है, देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर आया है। और अब हम इसको थोड़ी देर के लिए साइड में सेटिंग के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट से दस मिनट तक हम इसको रखेंगे। अब ये आटा मेरा पूरा अच्छा सा फूल चुका है, तो मैं अब इसको हथेली से थोड़ा और नरम करूँगी और यहाँ पे लोई बनाऊँगी। तो लोई फ्रेंड्स आप अपने छोटी भी बना सकते हैं और बड़ी भी बना सकते हैं, अकॉर्डिंग टू your test, आपके जैसा भी चाहे उसके हिसाब से साइज़ को आप बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही पौष्टिक होती है, बहुत ही स्वादिष्ट होती है और जाड़ों में तो ये बहुत ही जल्दी झटपट बनने वाली होती है। मैं जनरली यही कोशिश करती हूँ कि मेरी रेसिपीज़ बहुत जल्दी और अच्छी तरीके से कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बने। अब यहाँ पे मैं सारी लोइयाँ बना लेती हूँ एक ही तरह की। अब हमें क्या करना है, इन सारी लोइयों को बेलना है। ये देखिए मेरी लोइयाँ पूरी तैयार हो गई हैं और वहाँ पे मैंने अपना तेल गरम करने के लिए रख दिया है। अभी फुल हीट पे रखा है और इसमें आप सरसों का तेल भी डाल सकते हैं या ऑयल भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने तीन से चार टेबलस्पून तेल डाला है और यहाँ पे बेलन और चकले दोनों पे मैंने ऑयलिंग कर लिया है और यहाँ पे अब हम अपनी गोल गोल पूरियाँ बेल लेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा प्रेशर देते हुए गोल गोल घुमाते हुए हम अपनी ये मेथी की पूरी बना रहे हैं। साइज़ साइज़ दोस्त आप अपने हिसाब से बड़ा छोटा कर सकते हैं। तो ये हम इसी तरह से मैं सारी पूरियाँ अपनी बेल लूँगी। अब देखिए फ्रेंड्स मेरी ये सारी पूरियाँ बिल चुकी हैं और तेल भी हमारा ऑलमोस्ट गर्म हो चुका है और हीट को मैंने थोड़ा कम कर दिया और यहाँ पे गर्मा गर्म हम अपनी पूरियाँ अब तलेंगे।
देखिए ये कितने अच्छे से फूल गई है। अब जब एक तरफ से पक जाए तब आप इसे पलटें। इसी तरह करते रहें जब तक कि दोनों तरफ से लाल हो जाए और कुरकुरी भी।
इसी तरह से हम अपनी सारी बथुए की पूरियों को तल लेंगे।
आपकी पूरी तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म आलू टमाटर की चटनी के साथ, बूंदी के रायते के साथ या फिर हरी चटनी के साथ सर्व करें।
आशा करती हूँ कि आपको आज की मेरी रेसिपी बथुए की पूरी बहुत पसंद आई होगी। और अगर आपको दोस्तों पसंद आए तो आप इसे, इस रेसिपी को घर पे बनाइएगा, अपने फैमिली मेंबर्स को खिलाइएगा, आप भी खाइएगा और साथ ही साथ आप इसे अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और लाइक तो बनता ही है दोस्तों। तो हम जल्दी ही नई रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए हैव अ गुड डे.